इस वीडियो में हम सममित संबंध या symmetric relations को समझेंगे। इसे समझने के लिए मान लीजिए कि हमारे पास एक समुच्चय A है, जिसके अवयव एक, दो और तीन हैं। यहाँ हम समुच्चय A से समुच्चय A पर ही परिभाषित एक सममित संबंध बनाना चाहते हैं। इसके लिए मान लीजिए कि हम एक को दो से संबंधित करते हैं। ऐसे में इस संबंध को सममित बनाने के लिए हमें दो को भी एक से संबंधित करना होगा। इसी प्रकार यदि हम एक को तीन से संबंधित करें तो तीन को भी एक से संबंधित करना होगा और यदि दो को तीन से संबंधित करें तो तीन को भी दो से संबंधित करना होगा। कहने का मतलब यह है कि सममित संबंध में हर क्रमित युग्म का एक विपरीत क्रमित युग्म भी होना जरूरी है। लेकिन यहाँ एक बात और ध्यान रखिए, वो ये कि यदि हम अवयवों को स्वयं से संबंधित करें, जैसे यदि हम एक को एक से ही संबंधित करें तो क्या होगा, या दो को दो से संबंधित करें तो क्या होगा, तो हम देख सकते हैं कि इन क्रमित युग्मों का विपरीत भी स्वयं यही क्रमित युग्म होंगे, यानी एक एक का विपरीत एक एक ही होगा। इसी तरह से दो दो का विपरीत भी दो दो ही होगा। यानी अवयवों को स्वयं से संबंधित करना भी अपने आप में सममित संबंध बनाता है। इसलिए ऐसे क्रमित युग्मों के लिए हमें किसी अन्य अवयव के साथ विपरीत क्रमित युग्म को जांचने की जरूरत नहीं होती है। इस प्रकार हमने जो समझा उससे हम कह सकते हैं कि कोई संबंध तभी सममित होता है जब उसमें हर क्रमित युग्म एक्स वाई के लिए एक विपरीत क्रमित युग्म वाई एक्स भी हो। अब हम कुछ उदाहरण लेते हैं और इसे और अच्छे से समझते हैं। मान लीजिए कि हमें यह संबंध दिया गया है और हमें बताना है कि यह सममित है या नहीं है। तो हमने अभी देखा कि सममित संबंध होने के लिए यह जरूरी है कि प्रत्येक क्रमित युग्म का विपरीत क्रमित युग्म भी हो। अब यह संबंध एक सममित संबंध है या नहीं है, यह पता लगाने के लिए हम सभी अवयवों के क्रमित युग्मों की जांच कर लेते हैं और देखते हैं कि प्रत्येक क्रमित युग्म का विपरीत युग्म भी मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि हमें पहला क्रमित युग्म ए कॉमा ए मिल रहा है और इसका विपरीत युग्म भी ए कॉमा ए ही होगा, यानी इसका विपरीत क्रमित युग्म हमें अलग से ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हमें दूसरा युग्म ए कॉमा बी मिल रहा है, इसलिए इसका विपरीत युग्म बी कॉमा ए भी मिलना चाहिए, जो कि हमें यहाँ पर मिल रहा है। हम देख सकते हैं कि ये मिल रहा है।
इसके बाद अगला युग्म देखें तो हमें बी कॉमा डी मिल रहा है, इसलिए इसका विपरीत डी कॉमा बी होगा जो मिलना चाहिए। लेकिन हम देख सकते हैं कि डी सी के साथ तो युग्म बना रहा है, लेकिन इसका युग्म बी के साथ नहीं बन रहा है। मतलब बी कॉमा डी का विपरीत युग्म डी कॉमा बी हमें नहीं मिल रहा है। अब इस संबंध में और भी युग्म बन सकते हैं, लेकिन सममित होने के लिए प्रत्येक क्रमित युग्म का विपरीत युग्म होना जरूरी है। और चूंकि डी कॉमा वी का विपरीत क्रमित युग्म नहीं मिल रहा है, इसलिए यह एक सममित संबंध नहीं है। एक और प्रश्न हल करते हैं। मान लीजिए कि हमें यह संबंध दिया गया है। अब यह संबंध एक सममित संबंध है या नहीं, यह पता लगाने के लिए हम फिर से सभी क्रमित युग्मों को रोस्टर रूप में लिख लेते हैं और देखते हैं कि जितने युग्म बन रहे हैं उनमें से प्रत्येक का विपरीत युग्म मिलता है या नहीं मिलता है। तो यहाँ हमें पहला क्रमित युग्म ए ए मिल रहा है और इसका विपरीत भी ए ए ही है, इसलिए पहले से ही सममित है। इसके बाद दूसरा अवयव बी है, लेकिन यह किसी से संबंधित नहीं है, इसलिए कोई क्रमित युग्म नहीं बना रहा है और इसलिए हमें इसका विपरीत युग्म भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद अगला अवयव सी है जो सी से ही युग्म बना रहा है, यानी कि सी सी और इसका विपरीत भी सी कॉमा सी ही होगा। इस प्रकार यहाँ हमें दो क्रमित युग्म ए कॉमा ए और सी कॉमा सी मिल रहे हैं और हम देख सकते हैं कि ये स्वयं के विपरीत हैं, इसलिए ये पहले से ही सममित है। तो क्या ये पूरा संबंध सममित है? बिल्कुल ये सममित संबंध है। यहाँ सममित संबंध होने के लिए यह ज़रूरी नहीं है कि किसी अवयव का अन्य अवयव के साथ, जैसे ए का बी के साथ संबंध हो ही। यदि यहाँ ए बी से संबंधित होता तब हमें उसका विपरीत यानी बी को ए से संबंधित करने वाला युग्म चाहिए होता, लेकिन चूंकि बी किसी से संबंधित नहीं है और कोई युग्म नहीं बना रहा है, इसलिए हमें इसका विपरीत युग्म भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए यह एक सममित संबंध है, क्योंकि जितने युग्म बन रहे हैं उनमें से प्रत्येक युग्म का विपरीत हमें मिल रहा है। जो युग्म नहीं बन रहे हैं उनका विपरीत ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। एक और प्रश्न करते हैं। मान लीजिए कि हमें यह संबंध दिया गया है। हम फिर से सभी क्रमित युग्मों को लिख लेते हैं और देखते हैं कि जितने युग्म बन रहे हैं उनमें से प्रत्येक का विपरीत युग्म मिलता है या नहीं। यहाँ हमें जो युग्म मिल रहे हैं, हमें सबसे पहले पी क्यू मिल रहा है, यानी हमें क्यू पी भी चाहिए और यह भी हमें मिल रहा है।
अगला युग्म पी एस है और इसका विपरीत एस पी भी हमें मिल रहा है। इसके बाद क्यू पी है और इसका विपरीत क्यू पी और इसका विपरीत हम पहले ही लिख चुके हैं, तो ये ये युग्म हमारा हो गया। इसके बाद अगला युग्म क्यू आर है और इसका विपरीत आर क्यू भी हमें मिल रहा है। इसके बाद हमारे पास एस पी ये युग्म है और इसका विपरीत हम पहले ही लिख चुके हैं, यानी कि इस प्रकार यहाँ पर हमने सभी युग्मों को लिख लिया है। यहाँ जितने भी युग्म एक्स वाई के रूप में बन रहे हैं उन सभी के लिए उनके विपरीत युग्म वाई एक्स भी हमें मिल रहे हैं, इसलिए यह एक सममित संबंध है। अब आइए हम एक और प्रश्न करते हैं जिसमें हमें रोस्टर रूप में युग्म दिए हों। वहां हम पता लगाने का प्रयास करते हैं कि संबंध सममित है या नहीं है। मान लीजिए कि हमें समुच्चय ए दिया गया है जिसके अवयव एक, दो, तीन और चार हैं और इस समुच्चय में हमें जो संबंध दिया गया है उसमें जो क्रमित युग्म है वो इस प्रकार है, यानी कि एक एक, दो तीन, तीन दो, चार तीन और तीन चार। हमें बताना है कि ये सममित है या नहीं है। तो हम फिर से देख लेते हैं कि जितने युग्म बन रहे हैं उनमें से प्रत्येक का विपरीत मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पहला युग्म एक एक है जो अपने आप में सममित है, अगला युग्म दो तीन है और इसका विपरीत तीन दो भी हमें यहाँ पे मिल रहा है। इसके बाद चार तीन है और इसका विपरीत तीन चार भी है, यानी कि जितने युग्म हैं सभी के विपरीत भी मिल रहे हैं, इसलिए यह भी एक सममित संबंध है। तो इस प्रकार हम क्रमित युग्मों को देखकर भी पता लगा सकते हैं कि संबंध सममित है या नहीं है।